मैं बाबर को सपोर्ट करता हूं, हमेशा करता हूं, लेकिन इस चीज के अंदर मैं बिल्कुल सच बात बोलूंगा। बाबर ने कितने दोस्तों हैं, कितने टेस्ट मैचेस खेल लिए, घर के अंदर भी खेले हैं, बाहर भी खेले हैं ना। Jaiswal के 200 बता दो, 7 टेस्ट मैचेस के अंदर दो दो सौ उसने मार दिए।
पहले मैच में 50, दूसरे में 200 लगा दिया, तीसरे में भी 200 लगा दिया। भाई एक प्लेयर से आपको और क्या चाहिए? 22 साल का लड़का है और जितनी ये स्ट्रगल करके आया हुआ है ना कि पानी पूरी बेचते हुए जो है वो फिर उसके बाद आके इंडिया का जो एक मैन बल्लेबाज बन जाना, और अब इसको इंडिया का फ्यूचर देख रहे हैं कि यार ये जो है वो इंडिया का फ्यूचर है।
जितना भी देखें, जितना भी क्रेडिट दे कम होगा।
यानी इतने छक्के आज तक एक सीरीज में नहीं लगे, बाईस छक्के।
नेवर, 22 क्या 20 भी नहीं लगे एक सीरीज में, 22 छक्के आज तक नहीं पड़े।
वाह।
तो ये सारी चीजें इसके नाम पे हैं।
इसके स्टैट्स निकाल के देखो, सिर्फ और सिर्फ सातवां टेस्ट मैच ये लड़का खेल रहा है और 7 टेस्ट मैचेस के अंदर 3 टाइम्स 150 प्लस स्कोर yashasvi jaiswal के नाम रहा है और 2 टाइम्स 200 प्लस स्कोर,
इंग्लैंड का पकड़ के घंटा बजा दिया आज, ये बेसबॉल बूसबॉल घुस गया।
बारिश हो रही थी।
बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, जिस तरह आज वो खेला है और जिस किस्म का स्टार्ट उसने दिया है, टीम की जो परफॉर्मेंस थी और जो कॉन्फिडेंस है वो वापस आया है। And the way he batted, I think that was special. वो जो ब्रेक आई है मेरे ख्याल में प्रेशर दैट बेसिकली वो लोड आपके दिमाग से जब हटता है वो, तो मेरे ख्याल में फिर आप इस किस्म की बैटिंग करते
back to back 200। Second test match के अंदर 200 आया, तीसरे टेस्ट मैच के अंदर दोबारा से 200 आ गया है। ये कोई कम चीज नहीं होती है, बहुत बड़ी चीज होती है और इसको एडमिट करना पड़ना है कि इंडिया जिसको कहते हैं एक बहुत बड़े खिलाड़ी को प्रोड्यूस कर चुका हुआ है। शुभमन गिल का पिछला साल था, ये वाला साल yashasvi jaiswal के नाम है। जिस किस्म की Jaiswal परफॉर्मेंस करके दिखा रहा है, माइंड ब्लोइंग, सुपर। इसका मुकाबला ही नहीं बन रहा भाई, इसका मुकाबला बन ही नहीं रहा, सिंगल हैंडल लेके चल रहा है। आज गिल भी सेंचुरी डिजर्व करता था, रन आउट हो गया 91 के ऊपर, उसने भी शानदार बैटिंग की, उसने भी दिखाया कि मैं अभी तक जिसको कहता हूं ना कायम और दाइम हूं। सरफराज खान अनदर 50, खुशी हुई देख के सरफराज खान की 50 को देख के, जिसके संग उसने 50 करके दिखाया, मजा आया देखने का। और Jaiswal के छक्के तो रुकते ही नहीं,
दोस्तों 12 छक्के, 14 चौके, 214 रन की पारी और वो भी नाबाद, यानी yashasvi jaiswal ने लगातार दो डबल सेंचुरी लगा के रिकॉर्ड की झड़ी लगा दी है। भारत के साथ साथ पाकिस्तान में और खासकर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड पंजाब में yashasvi jaiswal की इस पारी की काफी चर्चा हो रही है। दोस्तों ये इंग्लैंड के खिलाफ तीसरा टेस्ट मैच था जो कि राजकोट के सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम में खेला जा रहा था और इस दौरान जो yashasvi jaiswal ने कारनामा किया है ये सच में चमत्कार ही है, इसे चमत्कार से कम।
सुपर, इसका मुकाबला ही नहीं बन रहा भाई, इसका मुकाबला बन ही नहीं रहा, सिंगल हैंडल लेके चल रहा है। आज गिल भी सेंचुरी डिजर्व करता था, रन आउट हो गया 91 के ऊपर, उसने भी शानदार बैटिंग की, उसने भी दिखाया कि मैं अभी तक जिसको कहता हूं ना कायम और दाइम हूं। सरफराज खान अनदर 50, खुशी हुई देख के सरफराज खान की 50 को देख के, जिसके संग उसने 50 करके दिखाया, मजा आया देखने का। और Jaiswal के छक्के तो रुकते ही नहीं है ना, मतलब कि ये बंदे को आप देखें, जो बंदा इतनी देर से खेल रहा हो वो थक जाता होता है, उससे फिर जिसको कहते हैं ना सिक्सेस नहीं लगते होते, लेकिन Jaiswal आगे बढ़ बढ़ के मार रहा है, हर जगह मार रहा है। इसकी क्वालिटी ये है कि ये लेग का छक्का मारता है तो कवर का भी छक्का मार देता है, और इतनी प्यारी शॉट खेलता है, इतनी प्यारी खेलता है, आगे बढ़ बढ़ के छक्के मारता है, दिल खुश होता है इसको देखते हुए। छक्के पे छक्का मार रहा है, उसके खिलाफ ऐसी हिटिंग कर रहा है, इतने छक्के, इतने छक्के yashasvi jaiswal ने मार दिए कि मतलब कि ये लड़के की अगर आप 200 की बात करो तो इसने दो सौ तो इकतीस बॉलों के ऊपर इसने 200 मार दिए। ये तो तेज खेल रहे हैं, जो बेसबॉल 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 का धुआं मचाया हुआ है, पागल बनाया हुआ है, बेसबॉल का रियल बेसबॉल नहीं है, Jaiswal है जो ये लड़का खेल रहा है। ये अपनी नेचुरल गेम खेलता है, अपनी नेचुरल गेम से क्या शानदार किस्म की परफॉर्मेंसेस करके दिखा रहा है कि आप ये देखें कि बैक टू बैक 200, सेकंड टेस्ट मैच के अंदर 200 आया, तीसरे टेस्ट मैच के अंदर दोबारा से 200 आ गया है। ये कोई कम चीज नहीं होती है, बहुत बड़ी चीज होती है और इसको एडमिट करना पड़ना है कि इंडिया जिसको कहते हैं एक बहुत बड़े खिलाड़ी को प्रोड्यूस कर चुका हुआ है। शुभमन गिल का पिछला साल था, ये वाला साल yashasvi jaiswal के नाम है। जिस किस्म की Jaiswal परफॉर्मेंसेस करके दिखा रहा है, माइंड ब्लोइंग, सुपर। इसका मुकाबला ही नहीं बन रहा भाई, इसका मुकाबला बन ही नहीं रहा, सिंगल हैंडल लेके चल रहा है। आज गिल भी सेंचुरी डिजर्व करता था, रन आउट हो गया 91 के ऊपर, उसने भी शानदार बैटिंग की, उसने भी दिखाया कि मैं अभी तक जिसको कहता हूँ ना कायम और दाइम हूँ। सरफराज खान अनदर 50, खुशी हुई देख के सरफराज खान की 50 को देख के, जिसके संग उसने 50 करके दिखाया, मजा आया देखने का। और Jaiswal के छक्के तो रुकते ही नहीं है ना, मतलब कि ये बंदे को आप देखें, जो बंदा इतनी देर से खेल रहा हो वो थक जाता होता है, उससे फिर जिसको कहते हैं ना सिक्सेस नहीं लगते होते, लेकिन Jaiswal आगे बढ़ बढ़ के मार रहा है, हर जगह मार रहा है। इसकी क्वालिटी ये है कि ये लेग का छक्का।
12 छक्के, 22 छक्के सीरीज में क्रिकेट के एक सौ सैंतालीस साल इतिहास में, हिस्ट्री में एक सीरीज में 22 छक्के आज तक नहीं पड़े। तो ये सारी चीजें इसके नाम पे हैं। जितना भी देखें, जितना भी क्रेडिट दे कम होगा।
यानी इतने छक्के आज तक एक सीरीज में नहीं लगे, 22 छक्के।
नेवर, 22 का 20 भी नहीं लगे, दो के बाद और आगे तो।
वाह वाह,
और अभी 3 मैच हो रहे हैं, 2 मैच इसके बाद है, इसके बाद 2 मैच और भी हैं।
कमाल है जी, वर्ल्ड रिकॉर्ड पे वर्ल्ड रिकॉर्ड बन रहे।
तो कहने का मकसद यह है, आज जिस तरह देखे बड़े फ्रस्ट्रेटेड थे।
वाह।
अभी पानी का वक्फा हुआ है एक ओवर पहले।
किसी भी बायलैटरल सीरीज में इंडिया की जानिब से सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाला बल्लेबाज जो है वो yashasvi jaiswal बन गया है। कमाल खेला और साथ में अगर देखा जाए तो सरफराज, इसकी क्या ही तारीफ करें। दो इनिंग्स खेली हैं, दोनों इनिंग्स में जो है वो 50 बनाई है। पहली इनिंग्स में रन आउट हो गया और आज की इनिंग्स में अगर डिक्लेयर ना किया जाता तो जिस तेवर के साथ ये खेल रहा था ना, ऐसा लग रहा था कि ये भी जो है वो 100 बनाने को देख रहा है, लेकिन इनिंग्स को डिक्लेयर कर दिया गया टाइम को देखते हुए। और सरफराज का सौ तो नहीं हो पाया, लेकिन ये जो बैटिंग उसने की है ना, ये किसी सौ से कम नहीं थी। बहरहाल दूसरी साइड जो जायसवाल कर रहा है ना भाई, पहले मैच में पचास, दूसरे में दो सौ लगा दिया, तीसरे में भी दो सौ लगा दिया। भाई एक प्लेयर से आपको और क्या चाहिए, बाईस साल का लड़का है और जितनी ये स्ट्रगल करके आया हुआ है ना कि पानी पूरी बेचते हुए जो है वो फिर उसके बाद आके इंडिया का जो एक मैन बल्लेबाज बन जाना, और अब इसको इंडिया का फ्यूचर देख रहे हैं कि यार ये जो है वो इंडिया का फ्यूचर है और इंडिया का फ्यूचर जो है ब्राइट है, ये तो कोई डाउट कर ही नहीं सकता। खास करके सरफराज, जायसवाल और शुभमन गिल जैसे बल्लेबाजों की बैटिंग को देखते हुए आज अगर देखा जाए तो 430 पे चार आउट और इनिंग्स को डिक्लेयर किया इंडिया ने। अब इंडिया को पाँच सौ छप्पन रन्स की जो लीड है वो हासिल हो चुकी है। पाँच सौ छप्पन रन्स इंग्लैंड को बनाने हैं भाई चार, तकरीबन साढ़े चार सेशन में। अभी उसके बाद टी ब्रेक होगी, उसके बाद फिर एक सेशन बाकी और कल के तीन सेशन, जो कि इंग्लैंड के लिए मुझे नहीं लगता है कि इतना आसान होगा यहाँ से ये मैच निकाल के ले जाना और ये मैच जीतना। लेकिन जो कमाल की बैटिंग जो इंडिया की जानब से देखने को मिली है ना, ऐसा लग रहा है कि अब इंग्लैंड को अगर कोई इस मैच में बचा सकता है ना, वो बारिश ही बचा सकती है या कोई बहुत अनबिलीवेबल जो है वो कोई बैटिंग जो है वो इंग्लैंड को इस मैच में बचा सकती है। बिल्कुल बैज़ बॉल बैज़ बॉल मची हुई थी, लेकिन बैज़ बॉल कैसे खेला जाता है वो जायसवाल ने और सरफराज ने बता दिया है। जैसे जो है वो जायसवाल ने एंडरसन को जो है एक ही ओवर में तीन छक्के उठा के दे मारे और एंडरसन की बहुत ज़्यादा धुलाई की है। एंडरसन का जो कैरियर है उसमें ये दूसरी बार हुआ है, पहले इनको जो है जॉर्ज बेली ने पर्थ में जो है तीन छक्के लगाए थे टेस्ट क्रिकेट में, और अब जो है वो जायसवाल ने यहाँ पर जो है वो राजकोट में एक ही ओवर में जो है एंडरसन को तीन छक्के लगा।
और भी है।
वर्ल्ड रिकॉर्ड पे वर्ल्ड रिकॉर्ड बन रहे।
तो कहने का मकसद यह है, आज जिस तरह देखे बड़े फ्रस्ट्रेटेड थे।
वाह।
अभी पानी का वक्फा हुआ है एक ओवर पहले।
किसी भी बायलैटरल सीरीज में इंडिया की जानिब से सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाला बल्लेबाज जो है वो yashasvi jaiswal बन गया है। कमाल खेला और साथ में अगर देखा जाए तो सरफराज, इसकी क्या ही तारीफ करें, दो इनिंग्स खेली हैं, दोनों इनिंग्स में जो है वो फिफ्टी बनाई है। पहली इनिंग्स में रन आउट हो गया और आज।
माना ही नहीं जा सकता। ये मात्र 22 साल की इसकी उम्र है खिलाड़ी की, और इसने जो परफॉर्मेंस दिखाई है, बड़े-बड़े खिलाड़ी हक्के बक्के रह गए। बॉलर्स का करियर खत्म कर दिया इस खिलाड़ी ने। अगर बात करें जो इन्होंने रिकॉर्ड बनाए हैं और जो रिकॉर्ड तोड़े हैं उनकी, तो लगातार दो दोहरे शतक लगाने वाले ये तीसरे बल्लेबाज बन गए। yashasvi jaiswal भारत के लिए टेस्ट में लगातार दो दोहरे शतक लगाने वाले तीसरे बल्लेबाज बन गए। और इससे पहले ये कारनामा किस किसने किया? विनोद कांबली और विराट कोहली, बस ये दो बंदे। और उसके बाद ये तीसरे बने हैं yashasvi jaiswal, जो कि भारत के लिए इतनी शानदार परफॉर्मेंस दिखा चुके हैं इतनी छोटी उम्र में। अब अगर और रिकॉर्ड्स की बात करें तो वो एक और रिकॉर्ड की एक और लिस्ट में भी ये शामिल हो चुके हैं। एक टेस्ट सीरीज में भारत के लिए सबसे ज्यादा रन बनाने वाले लेफ्टी खिलाड़ी ये बन चुके हैं। सिर्फ 3 मैचों में इन्होंने 545 रन कूट दिए हैं और इससे पहले ये रिकॉर्ड सौरव गांगुली के नाम था। सौरव गांगुली ने 2007 में पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट सीरीज में 543 रन बना दिए थे। इन्होंने बनाई है अंग्रेजों के खिलाफ 545। अब आता है छक्के मारने का रिकॉर्ड। भारत के लिए एक टेस्ट इनिंग में सबसे ज्यादा छक्के लगाए इन्होंने। 214 रन की पारी में 12 छक्के लगा दिए और ये भारत की ओर से एक टेस्ट इनिंग में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। एक टेस्ट सीरीज में सबसे ज्यादा छक्के लगाने का रिकॉर्ड पहले पाकिस्तान के खिलाड़ी Wasim Akram के नाम था और उन्होंने 1996 में जिम्बाब्वे के खिलाफ एक पारी में 12 छक्के लगाए थे। अब yashasvi jaiswal ने उनके रिकॉर्ड की बराबरी कर दी है और भारत के लिए टेस्ट क्रिकेट में दूसरी इनिंग में डबल सेंचुरी लगाने वाले Jaiswal छठे खिलाड़ी बन गए, यानी कि रिकॉर्ड्स की उन्होंने झड़ी लगा दी है। और अगर बात करें क्रिकेटर्स की तो दुनिया के सारे क्रिकेटर्स जो कि इस मैच को फॉलो कर रहे थे उन्होंने इस क्रिकेटिंग मिरेकल ही कहा जा सकता है इसके ऊपर कमेंट किए हैं और Jaiswal को भारत के बड़े-बड़े खिलाड़ियों की तरफ से बधाइयां मिली है, आशीर्वाद मिला है और साथ में पाकिस्तानियों ने भी कहा है कि भाई ये खिलाड़ी तो सच में शानदार है। दोस्तों, शानदार इनिंग के ऊपर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।